सभी प्यारे भक्तों को जय श्री श्याम। दोस्तों, इस टाइम मैं आया हूँ हारे के सहारे श्री khatu shyam के दर्शन करने, जो कि rajasthan में स्थित है। तो दोस्तों, आज के इस खास वीडियो में दर्शन और यात्रा की संपूर्ण जानकारी शेयर करूंगा। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप यहां तक कैसे पहुंचेंगे, आपको होटल या धर्मशाला कहां लेनी चाहिए, यहां पर दर्शन करने का सही तरीका क्या रहता है, यहाँ पर खाने पीने की कैसी व्यवस्था है, और वीडियो के लास्ट में बात करेंगे बजट की। तो ए टू जेड वीडियो को बिना स्किप करके देखिएगा। तो चलिए आज मेरे साथ दर्शन करिए khatu shyam ji के। दोस्तों, khatu shyam ji का ये दरबार rajasthan के सीकर ज़िले के खाटू गांव में पड़ता है, जो जयपुर से लगभग 80 किलोमीटर दूरी पर स्थित है। दोस्तों, माना जाता है जब आप सभी जगहों से हारे हार जाएं तो एक बार आप इस अलौकिक दरबार में ज़रूर आएँ। यहाँ पर दर्शन करने से आपके सभी बिगड़े काम ज़रूर बनते हैं। तो आपको बताते हैं आप यहाँ तक कैसे पहुँचें। दोस्तों, अगर आप मेरे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करें और अपने आगे दोस्तों में शेयर भी ज़रूर करें। सबसे पहले बात करते हैं ट्रेन की। अगर आप ट्रेन से आ रहे हैं तो यहाँ का नियर रेलवे स्टेशन रिंगस है। यहाँ तक के लिए आपको कुछ प्रमुख स्टेशनों से डायरेक्ट ट्रेन भी मिल जाती है, लेकिन जयपुर रेलवे स्टेशन की कनेक्टिविटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। ज़्यादातर लोग ट्रेन के माध्यम से जयपुर ही आते हैं। जयपुर से आप बस या टैक्सी के माध्यम से khatu shyam तक पहुंच सकते हैं, जिससे सरकारी बस का किराया 60 से 80 रुपये और प्राइवेट बस का किराया 100 से 120 रुपये के बीच में रहता है, जिससे आप आसानी से khatu shyam तक आ सकते हैं। वहीं दोस्तों, आप रिंगस रेलवे स्टेशन पर उतरते हैं तो यहाँ से मंदिर की दूरी 16 किलोमीटर रह जाती है, जो कि यहाँ से बुलेरो और ई रिक्शा वाले 40 या 50 रुपये में यहाँ तक आपको ला के छोड़ देते हैं। वहीं आसपास के राज्य और शहरों से यहाँ तक के लिए आपको डायरेक्ट बस भी मिल जाती है। अगर आपके पास अगर अगर आपके पास यहाँ से बस भी चलती है तो आप यहाँ डायरेक्ट बस से भी आ सकते हैं। तो चलिए, अब बहुत ही प्यारा सा सफ़र करने के बाद अब हम आ चुके हैं khatu shyam के दरबार में। दोस्तों, सामने जो आपके द्वार देख रहे हैं इसको बैकुंठ द्वार भी कहते हैं। यहाँ से मंदिर की दूरी लगभग 1.5 किलोमीटर की रह जाती है। तो आगे हम चलते हैं और पता करते हैं हमें होटल या धर्मशाला कहाँ लेनी चाहिए और इसके और इसके क्या-क्या रेट रहते हैं। यहाँ से 50 मीटर की दूरी पर आगे चल के आपको जो यहाँ पर रूम्स के रेट 800 से स्टार्ट हो जाते हैं, जिसमें आपको 4 बेड की फैसिलिटीज़ मिलती है। अगर आप ग्रुप में आ रहे हैं तो आपके लिए यह बेस्ट धर्मशाला है। दोस्तों, मंदिर खुलने का और बंद होने का एक निश्चित समय है। मंदिर सुबह सुबह 5:30 बजे खुलता है और दोपहर में 1 बजे बंद हो जाता है और शाम को लगभग 4 बजे खुलता है और रात को 10 बजे बंद हो जाता है। लेकिन दोस्तों, एकादशी, न्यू ईयर, जन्मोत्सव, फागुन के लगने वाले मेला पर और सैटरडे संडे को भीड़ को देखकर पूरे दिन मंदिर खुला रहता है। मंदिर मार्ग दोनों और साइडों पर बहुत ही प्यारी मार्केट है। आप यहाँ से खाटू वाले बाबा के लिए प्रसाद, फूल माला, इत्र, निशान लेके जा सकते हैं। अब हम लोग आ चुके हैं मेन मंदिर में। आप यहाँ बाबा जी के भव्य दर्शन कर सकते हैं। दोस्तों, Khatu shyam ji का संबंध महाभारत काल से माना जाता है। बाबा जी का दूसरा नाम बर्बरीक है। बर्बरीक जी पांच पांडवों में से एक भीम जी के पोते और घटोत्कच जी के पुत्र थे। महाभारत के युद्ध में जब कृष्ण जी ने पूछा आप किसकी तरफ से युद्ध लड़ेंगे, तब इन्होंने कहा कि जो पक्ष हारेगा मैं उसी तरफ से लड़ूंगा। भगवान श्री कृष्ण इस परिणाम को पहले से ही जानते थे। उनको डर था कि कहीं इसमें उलटफेर ना हो जाए, तो इसलिए उन्होंने एक ब्राह्मण का वेश धारण कर और बर्बरीक जी के पास भिक्षा मांगने आए। बर्बरीक एक महान दानी थे। भगवान श्री कृष्ण ने उनका सिर मांग लिया। बर्बरीक जी ने उनका सर काटकर ब्राह्मण को समर्पित कर दिया। इस महान बलिदान से प्रसन्न होकर श्री कृष्ण अपने असली रूप में आए और बर्बरीक जी को आशीर्वाद और वरदान दिया कि आप कलयुग में मेरे श्याम नाम से जाने जाएंगे। जैसे जैसे कलयुग बढ़ेगा वैसे वैसे आपकी प्रसिद्धि फैलेगी। आपके पास आया हुआ भक्त कभी निराश होकर नहीं जाएगा। दोस्तों, इसी गांव में बाबा जी का शीश अवतरित है, इसलिए बाबा जी का नाम Khatu shyam है।
चलिए दोस्तों, चलते हैं मंदिर के दर्शन करने के बाद। इस कुंड का नाम है श्याम कुंड। यह कुंड बहुत ही पवित्र है। यहाँ नहाने से जो भी स्किन की प्रॉब्लम्स हैं वो सभी ठीक होते हैं। तो दोस्तों, बताना कैसा लगा ये व्लॉग, और वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, और हाँ, सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में।